नवश्कार सारे राजाओं को राजा बनना है चले इसी मुहीन के साथ स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को इस वीडियो में हम जानेंगे कि वर्चुल इंट्री कैसे खोदी जाती है देव उर्जा क्या होती है? कैसे देव उर्जाओं को बनाया जाता है? जैसे 45 शक्तियां हमारे इर्दकर्द विराजमान है उसमें से जो शक्तियां हैं उन शक्तियों को कैसे आप बनाते हैं? बहुत आसानी से ये शक्तियां बन जाती है इसके इलावा कैसे हम वो जो शक्तियों को बनाते हैं उसे कैसे इंस्टॉल किया जाता है? मैंने उसको नाम दिया देव मनी, देव उर्जाओं को विक्सित करने की या उजागर करने की जो एनर्जी बीट्स हैं, उसे हमने कहा देव मनी हैं, यह हमारे स्टोर पे भी अबलेवल हैं, तो जुड़े रहिए, जमे रहिए इस वीडियो में और जानिये इसके बारे में। देव मनी, मैं आपको एक बार समझा देता हूँ कि क्या चीज होती है, यह तीन पीसिस के सिट पे आता है, यह हमारे स्टोर पे अबलेवल है, यह कुछ ऐसा पट्टी जैसा है, यह लोही के फ्रेम में यह इंस्टॉलेशन किया हुआ है, इसके अंदर कुछ मिटल पीसिस को हमने काट के लगाया है, अलग-अलग आकार में, तो इसे देव मनी कहते हैं, देवता क्या होते हैं, देवता वो पैतालिश शक्तियां हैं, जो हमारे एंवार्मेंट में आटोमेटिकली एक्जिस्ट करती हैं, जिसके वज़े से हम अपनी डे टू डे वर्किंग पैटन को क करते हैं, जैसे किसी देवता का अगर वहां पर मौझूद नहीं है, जैसे किसी का घर L शेप में है, तो कुछ देवता कट गए, या किसी का घर V शेप में है, या किसी के घर में सेंटर पार्ट मिसिंग है, बहुत सारी बाते होती हैं, जैसे ग्राउंड फोर में आपने एक एक प्रोसीजन मैं बतानी की कोशिश कर रहा हूँ, इन मेटल पीसिस के द्वारा, जिसे मैंने देम मनिया कहा है, तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं कि ये देम मनी कैसे बनाई जाती है, मेरे हाथ पे जो देम मनी है, वो है डबलू फोर की, आप देख पा रहे हैं, इस पे च जो चार डॉट्स हैं, ये है विवासवान के चार डॉट्स, आप स्क्रीन पे इस साइड या इस साइड पे, मैं एक चार डाल रहा हूँ, उस चार्ट से आप जब कंपैरिजन करेंगे, वो एक शक्ती चक्र जैसा कुछ है, तो आप उसका जब कंपैरिजन करेंगे, तो दंत की देवमनी है, तो इसमें जो सेंटन में दो बड़े डॉट्स लगे हैं, वो ऐलुमूनियम के लगे हैं, क्योंकि उस पे जो पुष दंत का कलर दिया हुआ है, वो है ब्लू कलर, इसके इलावा जो डॉट्स, जो आकरी के डॉट्स हैं, वो है इसके डॉर बैलेंसर, आप देखेंगे, अलुमूनियम को कौन सबसे पहले कम करता है, तो एसस, तो इसमें एक डॉट्ट लगा हुआ है, एसस का, और अलुमूनियम को कौन होल्ड करता है, कौन होल्ड करता है, पानी को कौन होल्ड करता है, तो ब्रास, तो इसमें एक डॉट्स लगा है, ब्रास क उसके इलावा डोर बैलेंसर के दो डोट्स, डोट्स डोट्स पर ये कह रहा हूँ, ये मेटल पीसे कटे हुए आकार हैं, जो हमने इस लोही के फ्रेम में इंस्टॉल किया, चलिए एक और एक्जामबल के साथ इससे समझ लेते हैं, ये है भलाहट देखता, भलाहट देखता, किसी के नए अफसर नहीं आ रहे हैं, तो वो इसे इंस्टॉल कर सकता है, ये एन फोर पे लगाया जाता है, अब इसका जो फ्रेम है, या इसका ये बनाया के से गया, वो मैं आपको एक्स्प्रेंड कर देता हूँ, मैं आपको स्क्रीन के इस साइड या इस साइड पे एक आ और metal pieces लगे हैं, brass को कौन रोगता है और कौन खतम करता है, वैसे ही दो metal pieces इसमें लगे हुए हैं. तो अब हम इसको समझते हैं कि ये कैसे बनाया गया है, ये है बल्लाहट N4, आप देखेंगे कि बूधर में जो चार डॉट्स उपयोग किया आया है, उस पे जो बूधर है, जो सेंटर पार्ट के अनर्जी है, वो है aluminum, इसलिए इसमें चार डॉट्स aluminum के यूज होए हैं, आपने उस पे देखा विवासवान पे फायर का उपयोग किया गया है, रिट कलर का उपयोग किया गया है इससे पहले वाली फ्रेम में, इसलिए हमने वहाँ पर चार डॉट्स कॉपर के लिए हैं, वैसी ही आप देखेंगे जो भलाहट का कलर है, आप इस चक्र को देख रहे होंगे, तो वो है यलो कलर, यलो कलर का है, इसलिए दो यहाँ पर ब्रास लगाएगा है, वैसी ही ब्रास को कौन खतम करता है, कौन डिस्ट्रॉए करता है, डिस्ट्रॉइ कौन करता है, 5-Element Theorie को बार बार देखें, तो समझा जाएगा, तो poses, तो यहाँ पर एक poses की मोज़गोत की है, और ब्रास को control कौन करता है, तो RN, आरेन क्योंकि इस फ्रेम में वैसी ही मौजूद है इसलिए हमने यहाँ पर एलुमूनियम को उपयोग किया है तो एक एसस और एक एलुमूनियम तो यह दो दातू हमने नीचे लगा है तो अब आपने समझा कि कैसे देम्बनिया बनाई जाती है या देवताओं की उर्जाओं को कैसे जागरित किया जा सकता है इन छोटे-छोटे मेटल पीसे के द्वारा अब इसी वीडियो में हम इसे देखेंगे कैसे आप इसे इंस्टॉल कर सकते हैं किसी एन्वार्मेंट पे Map Grid कराना चाहे तो हमारे स्टॉर पे संपग करके आप Map Grid करा सकते हैं Installation कहां पे कराना है वो भी आपका हमसे सला लेना चाहें तो हम उस पे भी सला देते हैं कि ये कहां पे लगेगा कैसे लगाना है इस वीडियो में आगे चलके आप उसे देख सकते हैं तो आपको ये आगे आपको और समझा जाएगा इसके अलावा इसी वीडियो में और आप ये और देखेंगे कि कैसे Virtual Entry खोली जाती है Virtual Entry भी बहुत आसानी से खोली जा सकती है आने वाले क्या-क्या चीज़े उपयोग आएगी वो भी आप इसी वीडियो में साथी साथ देख सकते हैं तो आगे बढ़ते हैं चलिए, स्टार्ट करते हैं इस वीडियो में हम देवमनी Virtual Entry और इसी तरीके की बहुत सारी बाते करेंगे तो इसमें पहले हम स्टार्ट करते हैं कि कैसे देवमनी डाली जाती है देब मनी यह हमने जो कहा है यह metal pieces का एक set होता है जो एक iron की plate पे mounted रहता है आप देख पा रहे हैं इस पे चार dots उपर की तरफ रहते हैं और उसके बाद दो dots रहते हैं और उसके बाद यह door balancer रहते हैं यह मैंने अभी थोड़े दर पहले explain किया है कि इसे कैसे बनाया जाता है म मैं फिर से बता दे रहा हूँ यह चार dot विवासवान के हैं यह west में हम सुगरीव की बना रहे हैं तो यह चार dot विवासवान के हैं यह दो dots सुगरीव के हैं उसके इलावा यह जो दो dots हैं यह door balancer के दो dots हैं तो इस तरीके से इसके अंदर यह चीजे लगाई जाती है कि इस विवासवान के copper के metal pieces यह छोटे हैं आकार में यह थोड़े बड़े हैं आकार में और इसके इलावा यह डोड बैलेंसर के दोड़ जैसे copper को जो रोकता है वो है brass ठीक है और copper को जो destroy करता है वो aluminium तो आप देख पा रहे हैं कि यहाँ पर एक brass लगा है और एक aluminium लगा है अच्छ इसी बात है यह देवमनी की अवशक्ता पड़ेगी यह देवताओं की जागरिद करने वाली उर्जा है तो एक देवमनी की अवशक्ता पड़ेगी तीन pieces के set पे आता है यह 3 pieces के set पे आता है यह हमारे store पे अवलेबल है बनाया किस तरीके से है वो भी मैंने समझा दिया ड्रिल मशीन, एक 24 mm की beat, एक marker pen, एक हतोरी क्योंकि वो install करता समय जब उसे हम ठोकेंगे और white cement की अवशक्ता पड़ेगी जाइड सी बात है हमें यह देवमनी की अवशक्ता पड़ेगी यह देवमनी भी 24 mm की है और यह 1.5 inch की है अगर हम ऐसे देखें अब इसको यहाँ पर रखके आप इसमें ठोड़ा था marking कीजिए हम कभी भी जब install करने जाएंगे तो सबसे पहले इसको यहाँ पर रखके वो जो tape और white color का जो tape है उससे हमने इसकी marking कर ली ताकि जब हम install करें तो यह उतना ही छेट करें जिसमें यह पूरा का पूरा properly चले जाए तो चलिए अब सबसे स्टार्ट करते हैं कि कैसे इस पर installation करना है यह हम सुग्रीव का installation कर रहे हैं सुग्रीव के installation के लिए सबसे पहले आप एक marker का उपयोग करके तीन dots बना लीजे डो dots रहेंगे दिवाल की तरफ पे यह डो dots होगे दिवाल की तरफ पे और एक triangle मुना आकार का यहाँ पर और यह तीसरा dot रहेगा यहाँ अब हम क्या कर रहे हैं इसकी उर्जाओं को आगे फेकने की कोशिश कर रहे हैं और वहां से उसको रोक रहे हैं यहाँ पर हमने एक नई उर्जा को स्टैबलिश किया उसको दो dots पे और आगे फेका इस तरीके के एक triangle बना लिया अभी इस triangle के उपर आप ड्रिल मशीन जहाँ जहाँ ट्राइंगल के जॉइनिंग पॉइंट्स हैं उनमें आप एक ड्रिल मशीन के उप्योग करके शेक बनाएए तो अपर पिता द्यान रखिए कि वो जो वाईट हमने उसमें मार्किंग करिये उससे जादा ना बनाए नहीं तो वो दूसरे की छट पर निकलाएगा हमार अपने फ्लोर पर रहें छेट पर वो अगले की छट पर ना निकलाएगा दो डॉट्स और इसी तरीके से बनाएगा अब ये तीन डॉट्स हमारे बन चुके हैं अब इसके अंदर जो हमारे द्वारा दिया गया प्राइगा प्राइक है जिसमें तीन बीट्स हैं उसको उपयोग करके इसे लगाएगे इतना दियान रखें कि जिस भी दिशा की तरफ लगा रहे हैं उसी दिशा की तरफ उसका मुह रहेका जैसे हमारे सामने वाली दिशा जो है वेस्ट है तो वेस्ट की तरफ लगा रहें और जो चार डॉट्स हैं वो चार डॉट्स नीचे की तरफ रहें अप इससे लगा रहें एकदम सीधा प्राइब करें यह बहुत आतानी से उसके अंदर चले जाता है उपयोग में जो आने वाली बीट है वो मैने बताई है वो बीट के मातियम से छेद करेंगे तो किसी प्रकार का कोई भी ज्यादा छेद नहीं होगा बराबर छेद होगा अब यह देखिए वैसी सेकेंड भी हम लगा रहे हैं और ये हम थर्ड भी लगा रहे हैं तीनों लगने के बाद आप ये पूरा कच्रा साफ करके एक कोचा लगा दीजे तो ये जो मारकर से हमने लाइन बनाई है डाइल के ओपर वो लाइन भी खतम हो जाएगी तो ये रहा देवमनी को लगाने का तरीका होप कि पसंद आया होगा बहुत आसान है अब हम वर्चॉल एंट्री कैसे खोलेंगे इसके बाद बात करते हैं चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो में भी मतलब इसी वीडियो के आगे इस अंच में भी हम कैसे वर्चॉल एंट्री खोलते हैं उसके बारे में इसकी जानकरी इ एक एक इंच की टारीस लग जाती है तो करीब 10 से 12 इंच के आसपास की दिवाल होती है आम तौर पे तो उससे थोड़ा ही लीजे तो हम्में जो मार्केट पर मिला जैसे 16 इंच का मिला तो 16 इंच का हमने लिया है और 14 mm का लिया है वैसी हमारे स्टोर में मिलने वाली रॉड्स जो हैं यह रोड जो आप देख पा रहे हैं यह SS की रोड है और इसे मैंने East पे E3 पे खोलने के लिए यूज किया है East पे E3 पे East पे SS की रोड में इसलिए यूज कर रहा हूँ क्योंकि उसका Self का Color है इसलिए मैं SS यूज कर रहा हूँ तो East पे E3 पे हम यह Virtual Entry खोलने जा रहे हैं और यह जो रोड हमारे Store पे मिलती है यह आम तोर पे 12 mm की आती है और 12 इंच की होती है 9 इंच की वाल होती है एक एक इंच की टाइल से बाहर और अंदर लगी है तो मान के चले 10 से 11 इंच की हुई तो हम इसे जान मुझके 12 इंच की बेशते हैं ताकि कहीं पर भी किसी भी वाल पे यूज किया जाए इसके इलावा एक हतोड़ी इसके इलावा एक टेप और एक वाइट कलर का जो हमने उस पर एक कागज लगाया है तो आप इसको भी एक बार मार्किंग कीजे ताकि हमें पता रहे कि हम जाते-जाते कितना आगे जा पा रहे हैं उसमें यह इतनी रॉड है यह रॉड के साथ-साथ हमने मार्किंग कर लिया कई बार ऐसा होता है देखी वर्शोल एंट्री में काफी सार पा रहे हैं और वहां से कोई एक ऐसी एंट्री बनाया दिया जाए जिससे देव उर्जा हमारे घर को कनेक्ट हो तो हमें उतना SS के अंदर जो हमने रॉड यूज के है तो हमें उतना ही करना है कि SS की रॉड क्योंकि E3 पे खोल रहा हूं तो इसलिए SS यूज कर रहा हूं बत करांतियों में आ जाए यूज करके देखें बहुत कोई expensive बाती नहीं है इस तरीकी की रॉड 2500 रुपे से लेके 7500 रुपे तक हमारे स्टोर पे अब लेबल है चले अब इसे देखते हैं कि कैसे ये खोली जाती है इस पे drill machine का उप्योग करके जहां मैंने इनकी पहले से marking कर उस marking में आप इसे चालू कीजिए आपने देखा होगा कि जब दिवाल में घुस रहा था तो जैसी white line के नजदीक आया उससे पहले ही एक cut करके एक हलका सा धक्का पड़ा मतलब वो आरपार हो गया उधर पे छेद हो गया है तो अब इसे बस insert करना है इसे भी लगाने का तरीका आप रोट को हाथ पे ले लिजे तोड़ी के माध्यम से इसको ठोकते हुए वहाँ डाल दीजे आप इतना ध्यान रखें कि यह ग्राउंड में अंदर की तरफ ग्राउंड से चिपका रहे ग्राउंड लेबल से उचा के ना करें कई लोग और उचा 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 के लिए इसमें से कोई भी समान अगर आपको चाहिए तो आप चाहें तो हमारे स्टोर पे संपग करके यह समान ले सकते हैं मैं description box में एक नंबर लिख दे रहा हूँ उस पे आप कभी भी दिन में 11 बजे से लेके शाम के 6 बजे तक कॉल करके आप अपना order दे सकते हैं कि जो के साथ खोली है वो मैंने इसलिए किया है कि किसी परिवार का ये खहना था कि बच्चा हमारा पढ़ना तो चाहता है पर वो पढ़ता भी है पर उसके रिजल्ट्स अच्छे नहीं आ रहे है जब मैंने बच्चे की कांसलिंग करी तो मुझे पता चला कि वो थोड़ा सा किया पुश्दन का पसंद आये तो जरूर लाइक किजिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अपने कमंट जरूर लिखे और वास्तो गुरुजी को बहुत साड़ा प्यार देने के लिए धन्यवाद राजा बनना है तन मन धन से